हेलो एवरीवन, कैसे हैं बच्चों? सो देखिए, एक्चुअल में अभी तक तो मैं हमेशा बोर्ड पर ही पढ़ाया हूँ बच्चों, आज पहली बार पीपीटी से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए कैसा लगेगा, ज़रूर फीडबैक दीजिएगा हम, हमको आप सब लोग ना। फीडबैक आपका बहुत इंपॉर्टेंट होगा मेरे लिए बच्चों। तो मैं पहली बार जो है पीपीटी से पढ़ाने जा रहा हूँ। तो आज मैं क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ। मुझे लगता है बच्चों कि ये जो पीपीटी बना हुआ है वो इतना बेसिक है कि अगर आप क्लास नाइन से लेके क्लास ट्वेल्व तक का कोई भी बच्चा चाहे तो आप उसे पढ़ सकता है। इससे आपके बेसिक्स क्लियर होंगे। इवन जेईई मेन, नीट और बोर्ड वाले बच्चे पढ़ेंगे उनको भी बहुत फायदा होगा, बेसिक्स एकदम क्लियर होंगे। लेकिन एडवांस लेवल की बात करें तो बच्चों वो एक अलग पढ़ाई है, उसके लिए मैं अलग से ही वीडियो बनाऊंगा बोर्ड पे ही लिख के ना। अभी इस पीपीटी से बहुत ध्यान दीजिए, थोड़ा जहां जहां जरूरत होगा मैं आपको बताऊंगा बच्चों। बेसिक्स एकदम क्लियर हो जाएंगे आपके। तो अगर हमें बेसिक क्लियर करना है चैप्टर का तो ये पीपीटी को देखिए, थोड़े एनिमेशंस भी होते हैं तो क्या होता है माइंड में ज़्यादा हिट करता है। तो क्या है, क्या है ये पहला चैप्टर, इसकी बात करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी का सबसे पहला चैप्टर है बच्चों। वैसे हम लोग तो चैप्टर का पूरा नाम देते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक, लेकिन यहाँ जो नाम है वो नाम है, ध्यान रहे, इलेक्ट्रोस्टैटिक बेसिकली हम लोग जो कंपटीशन वाले लोग होते हैं वो इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं। उस इलेक्ट्रोस्टैटिक को एनसीईआरटी ने दो पार्ट में बांट रखा है। पहला जो चैप्टर होता है वो ELECTRIC CHARGE AND FIELDS। जो पहला चैप्टर एनसीईआरटी का है वो बच्चों ELECTRIC CHARGE AND FIELDS है, जैसा हमने यहाँ पर दिखा कि ELECTRIC CHARGE AND FIELDS। अब इस ELECTRIC CHARGE और फील्ड्स में पढ़ना क्या है इनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए अगले स्लाइड में क्या है बच्चों, नेक्स्ट स्लाइड हमारा ELECTRIC CHARGE AND FIELDS, और इसमें क्या पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे ELECTRIC CHARGE। So what is ELECTRIC CHARGE, क्या है इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये जो पहला लेक्चर, पहला लेक्चर, जो पहला लेक्चर या कह लो लेक्चर जो चैप्टर वन है, वन का वन पॉइंट वन जो चल रहा है, उसमें हम सबसे पहले ELECTRIC CHARGE के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे क्या होता है, फिर उसके ऊपर एक दो तीन क्वेश्चन करेंगे। आज का लेक्चर यही, क्योंकि इतना ही पढ़ाएंगे, ज्यादा नहीं, एक एक करके हम लोग डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। एकदम बेसिक में फिर बोल रहा हूँ बच्चा, क्लास नाइन से लेके क्लास ट्वेल्व तक का कोई भी बच्चा पढ़ेगा उसको बहुत मजा आने वाला है। बस यही करिएगा बच्चों, फीडबैक जरूर दीजिएगा मेरे को कि मैं पहली बार इस डिफरेंट मोड में पढ़ाने आया हूँ, आप लोगों को कैसा लगेगा जरूर बताइएगा, ताकि अगर, अगर पॉजिटिव फीडबैक आया तो मैं इस तरह के सारे चैप्टर्स जो है, सारे चैप्टर्स को मैं इसी तरीके से पढ़ाऊंगा ताकि आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। हाँ, जिनके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे वो जेईई मेन नीट के लिए एडवांस लेवल पे जाके पढ़ सकते हैं, बहुत मजा आएगा, ठीक है ना। और ऐसा नहीं बहुत टफ होगा नहीं, बहुत सिंपल सा है बच्चों। देखिए नेक्स्ट अगली स्लाइड है बच्चों हमारी ELECTRIC CHARGE। क्या होता है ELECTRIC CHARGE, इसके बारे में डिस्कशन करना है। तो चलिए ELECTRIC CHARGE के बारे में पहले तो एक बात करते हैं हम लोग ना, या कह लो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है, मैंने बोला था इलेक्ट्रोस्टैटिक को लेके, तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक हमने यहाँ लिखा है बच्चों, देखिए सो इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में यहाँ लिखा देखें, इलेक्ट्रोस्टैटिक जो होता है ना, electrostatic deals with the study of phenomena associated with the electric charge at rest. हालाँकि मैं पढ़ाते समय भी यही पढ़ाता हूँ कि इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब ही होता है कि हम वो सारी चीज़ें जो पढ़ते हैं जब चार्ज रेस्ट पे होता है उसी को इलेक्ट्रोस्टैटिक कहते हैं। और ये बात डेफिनेशन वाइज लिखा हुआ है परफेक्ट तरीके से हमें दिखाई दे रहा होगा। हाँ sir, electrostatic deals with the study of phenomena associated with the electric charge at rest. So देखिए बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट क्या आ रहा है यहाँ पर, द ग्रीक फर्स्ट नोटिस्ड। ध्यान रहे, सबसे पहले ये जो चार्ज नोटिस किया गया था वो ग्रीक ने, देखिए ग्रीक नोट, ग्रीक में नोटिस हुआ था या ग्रीक नोटिस है ये, Greek notice first time notice किया था ELECTRIC CHARGE को। कब नोटिस हुआ था? जब amber rub with the furs. Amber, amber एक मटेरियल्स है, है ना, जो फर के साथ रब जब किया गया तब पहली बार नोटिस में आया था charge. The Greek word amber, जो ग्रीक वर्ड एम्बर है बच्चों, जो ग्रीक वर्ड एम्बर है उसी एम्बर का नाम इलेक्ट्रॉन रखा गया था। ग्रीक वर्ड एम्बर को ही क्या बोला गया था? इलेक्ट्रॉन। जब पहला देखिए ये हिस्ट्री है, हिस्ट्री ऑफ द चार्ज कह सकते हैं। जब स्टार्ट हुआ था चार्ज का इन्वेंशन, जब लोग खोज रहे थे चार्ज क्या है, तो उस समय पहली बार ऐसा ऑब्जर्वेशन हुआ था ना। नेक्स्ट देखिए बच्चों, है ना, you might have observe some of these cases. हम कुछ ऐसे केसेस ऑब्जर्व कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए, <laughs> ये तो बहुत सारा हम लोगों ने देखा होगा, मूवी वूवी में भी दिखाते हैं कि जब शॉक लगता है तो ये जो बाल खड़े हो जाते हैं, एक्चुअल में ये इलेक्ट्रीफाइड हो जाते हैं। जो हेयर होते हैं ना वो इलेक्ट्रीफाइड होते हैं, और इलेक्ट्रीफाइड होने से इलेक्ट्रॉन, जैसे हमने कहा चार्ज प्लस प्लस आया तो प्लस प्लस रिपल्शन, तो ये बाल एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करते हैं, तो इस तरह का सिचुएशन आता है। अगर हम लोग बात करें, देखिए ये वाला केस भी हम सब लोग जानते हैं बच्चों, जब आप ड्राई हेयर को कम करते हैं, कम करके नीचे लाइए, तीन ही पार्टिकल्स उसके साथ अट्रैक्ट होते हैं। तो ये सब चीजें ऑब्जर्व किया गया चार्ज को लेके। ऐसे बलून है, बलून को भी अगर आप बहुत ऐसे क्या रब करके फिर ऐसे रखिए तो इस पे चिपक जाता है, क्योंकि जब वो इलेक्ट्रीफाइड हो जाता है तो बालों के साथ चिपक जाता है। जैसा ये सब एग्जाम्पल है। बात ये भी लिखा है कि देखिए, so what exactly is happening in this cases, in cases में क्या होता है, ऑब्वियस सी बात है, हमने बताया, आप, आप, आपको पता भी है कि इस केसेस में क्या होता है और सबको पता भी है ना। क्यों बच्चा लोग क्लियर है ना पॉइंट्स? ये सारे केसेस में क्या होता है, अभी भी बहुत बता भी रहे थे कि चार्ज हो जाता है, चार्ज होने की वजह से ऐसा होता है। देखिए now let us see what exactly happens. हमने बताया कि क्या होता है यहाँ पर, ये समझा दिया। अब हम थोड़ा सा और आगे जाते हैं बच्चों, चार्ज को लेके थोड़ा और आगे बात करते हैं। जैसे देखिए एक बड़ा सा स्फीयर है ये, और इस स्फीयर के ऊपर चार्जेस हैं, चार्जेस चार्जेस हैं, मतलब आप कह सकते हैं कि स्टेशनरी चार्जेस हैं। तो ये एक स्फीयर है या कंडक्टर जिसपे चार्जेस हैं। This body holding charges on its surface and these charges are not in motion but stationary on the surface. ये चार्जेस मोशन में नहीं है बल्कि सरफेस पे रुके हुए हैं। मतलब इसे जब भी पढ़ेंगे तो कौन से चैप्टर में पढ़ेंगे? इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर में पढ़ेंगे, क्योंकि चार्जेस कहां पर है? रेस्ट पे हैं। देखिए, the study of these charges called static electricity. ऐसे चार्ज को स्टडी करना स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रोस्टैटिक कहलाता है। ऐसे चार्ज को स्टडी करना स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी या, या इलेक्ट्रोस्टैटिक कहलाता है। देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्या है, ये कॉपर वायर है, कॉपर वायर एक तरफ ध्यान रहे हाई पोटेंशियल, एक तरफ लो पोटेंशियल, मतलब एक तरफ प्लस चार्ज एक तरफ माइनस चार्ज अगर हम कर दें, जैसे देखिए इधर नेगेटिव कर दिया बच्चों, इधर पॉजिटिव कर दिया, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव, तो जो इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन माइनस होते हैं ना, रिपल्शन की वजह से इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव मोशन करेंगे। देखिए इलेक्ट्रॉन जो होंगे इसमें, जो इलेक्ट्रॉन या नेगेटिव चार्ज होंगे वो किधर मूव करेंगे, जरा देखिए दिखाई दे रहा होगा बच्चों, इधर मूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं, देखिए इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं, इसका मतलब है मोशन में आया charge. These charges are in motion. अगर ये चार्जेस मोशन में हैं तो इस तरह के स्टडी को these the study of these charges is called dynamic या करंट इलेक्ट्रिसिटी। ऐसे ऐसे ध्यान रहे, ऐसे मोशन वाले चार्जेस अगर कहीं मिलते हैं तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक में नहीं बल्कि करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़े जाएंगे। इनका स्टडी करना मतलब करंट इलेक्ट्रिसिटी है, इनका स्टडी करना मतलब क्या है बच्चों, करंट इलेक्ट्रिसिटी है। नेक्स्ट क्या है, देखिए यहां लिखा है सो the difference between, हम लोग डिफरेंस देखेंगे किसके बीच में, इलेक्ट्रोस्टैटिक और करंट इलेक्ट्रिसिटी के बीच में। The difference between electrostatic and current electricity, current electricity, current electricity क्या है बच्चों, ध्यान रहे, when charges are stationary या स्टेशनरी या रेस्ट कह लो, वो क्या होगा electrostatic. When charge in motion वो क्या होगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी, जैसा यहां पर दिख रहा होगा। क्लियर है मेरे बच्चों, सबको क्लियर है, पॉइंट समझ में आया है? अगर चार्जेस रेस्ट पे हैं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक, अगर चार्जेस मोशन में है तो, तो current electricity. Concept of charge, what is charge? देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ चार्ज में सबसे पहला लाइन है what is charge. तो डेफिनेशन, इसका डेफिनेशन, चार्ज का डेफिनेशन देखिए बच्चों, हमने कहा था कि चार्जेस, वैसे पहले अगर आपने कभी लेक्चर देखा हो मेरा तो आपको पता होगा, अदरवाइज मैं फिर से बोल रहा हूं कि चार्जेस हमेशा और हमेशा किसी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, एक ऐसी प्रॉपर्टी जिस प्रॉपर्टी की वजह से उसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्सेस लगते हैं, ऐसे सिंपल सी बात है। तो देखिए उसको वर्ड्स में क्या लिखा गया है यहाँ पर, it is the physical property of matter that causes It to experience force when close to the other electrical charge matter. अगर एक चार्ज, अगर ये चार्ज है तो दूसरे चार्ज के पास ले जाएँगे तो फोर्स लगेगा। तो अगर वो जो, जो है इसके पास जिसकी वजह से फोर्स लग रहा है, उसी, उसी, उसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या नाम देते हैं, उसी प्रॉपर्टी को नाम देते हैं बच्चों क्या, चार्ज। उसे क्या बोलते हैं, चार्ज। चार्ज एक तरह का प्रॉपर्टी है, मटेरियल की प्रॉपर्टी। चार्ज क्या है बच्चों, मटेरियल की प्रॉपर्टी। जैसे देखिए, जैसे ये कहा कि एक बंदा है, इसके पास प्लस चार्ज है, ये लो दूसरा माइनस चार्ज है, तो ये जो प्लस माइनस है तो अट्रैक्ट होंगे, क्या होंगे, प्लस माइनस अट्रैक्ट होंगे। अगर चार्ज होगा तब चार्ज अट्रैक्ट होंगे, लेकिन अगर एक प्लस है, मान लो एक दूसरा क्या है, एक दूसरा भी प्लस है, और प्लस प्लस होंगे तो क्या होंगे बताइए, प्लस क्या होंगे, रिपेल होंगे, प्लस प्लस होंगे तो रिपेल। अगर मटेरियल के पास चार्ज है, दोनों का सेम नेचर है, रिपल्शन, अपोजिट नेचर है अट्रैक्शन, जैसा यहाँ पर दिखाया हमने। देखिए, the force is due to the property called, देखिए the this, this force is due to the property called charge. ये जो फोर्स प्रॉपर्टी की वजह से है, वही जो प्रॉपर्टी है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, चार्ज कहते हैं। तो चार्ज का हमें यहाँ तक समझ में आया बच्चों। Charges are classified as, charges को हम क्लासीफाई करते हैं दो पार्ट में, सबको मालूम है चार्जेस दो तरह का होता है, एक प्लस और दूसरा क्या, माइनस। तो charges classified as positive charge and negative charge. बहुत सिंपल सा बात है बच्चा, सबको मालूम है, positive charge and negative charge. Proton is said to a positive charge, proton को हम प्लस चार्ज मानते हैं, और इलेक्ट्रॉन को क्या मानते हैं बच्चों, proton, electron is said to have negative charge. ऐसा करते हैं, प्रोटॉन को प्लस मानते हैं, इलेक्ट्रॉन को माइनस मानते हैं, लेकिन मैं फिर बोल रहा हूँ कंपलसरी नहीं होता है ये, ये ध्यान, ये माना गया है, ये कोई कहीं, कहीं पाया नहीं गया, कहीं डिराइव नहीं हुआ कि proton is positive and electron is negative, बस हाँ कहा गया है, कन्वेंशन है, मानते आए हैं और मानते रहेंगे, है ना। मैग्नीट्यूड ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज का वैल्यू होता है, मैग्नीट्यूड होता है, वो ये लिखा गया है 1.6 इंटू टेन का पावर माइनस नाइनटीन कूलम, ये उसके चार्ज की वैल्यू है। Charge is a scalar quantity, charge एक स्केलर क्वांटिटी है बच्चों। चार्जेस के बारे में थोड़ी थोड़ी बातें हैं। चार्ज क्या है, एक स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है, चार्ज एक स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है। देखिए properties of ELECTRIC CHARGE, basic properties है, फटाफट देखते हैं what is the properties of ELECTRIC CHARGE। The basic property, properties of ELECTRIC CHARGE लिखा, charge like mass is a fundamental intrinsic property of matter. Mass की ही तरह, मास की ही तरह चार्ज भी किसी मटेरियल का फंडामेंटल क्वांटिटी है, फंडामेंटल इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, सॉरी ना, फंडामेंटल इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। चार्ज भी मास की ही तरह फंडामेंटल इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होता है मैटर का, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, मैटर का इंट्रिंसिक और फंडामेंटल प्रॉपर्टी है कौन, चार्ज। पहला पॉइंट है ये, very first point. The second is Charge carried by a proton is positive and carried by electron is negative. सब लोग जानते हैं बच्चों, मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसानी से समझ पा रहे हैं हम लोग। अभी इधर अभी बहुत बेसिक चल रहा है बच्चों ना, आगे चल के थोड़ा <laughs> मुश्किल हो जाएगा। इतना बेसिक है कि कोई छोटी क्लास का बच्चा भी पढ़े तो उसे बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो कोई बात नहीं है, क्योंकि बेसिक्स फंडामेंटल्स हमें क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो अगला पॉइंट था बच्चों, अनलाइक चार्जेस। अनलाइक चार्जेस, जो अनलाइक मतलब जो एक तरह के नहीं है, जैसे एक प्लस और एक minus, they are called unlike. Unlike charges attract each other and like charges, like मतलब दो सेम नेचर के होते हैं, जैसे plus plus minus minus repel each other. Clear है, ये प्रॉपर्टी हो गया। यहाँ पर दिखाया भी गया है बच्चों, दिखाया गया है, आपको देख सकते हैं। ये माइनस ये माइनस रिपल्शन, ये प्लस ये प्लस रिपल्शन, ये माइनस ये प्लस अट्रैक्शन, है ना, ऐसा यहाँ पर दिखाया गया है पिक्चर में। नेक्स्ट है properties of ELECTRIC CHARGE continuous ना, देख आगे कंटिन्यू कर रहे हैं हम लोग। The force between the charges varies as a inverse square of the separation. There charges के बीच का जो फोर्स होता है वो वन अपॉन आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। ये कूलम्स लॉ में आगे चल के पढ़ेंगे, प्रॉपर्टी में हमने लिख दिया है, वो आप देख लीजिए। जो फोर्स होता है वन अपॉन आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। ELECTRIC CHARGE हमेशा कंजर्व होता है। कंजर्व होने का मतलब बच्चों ना तो हम उसे डिस्ट्रॉय कर सकते ना क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे आइसोलेटेड सिस्टम में, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी आगे चल के। किसी आइसोलेटेड सिस्टम में ELECTRIC CHARGE हमेशा कंजर्व होता है। ELECTRIC CHARGE क्वांटाइज्ड होता है। क्वांटाइज मतलब पैकेट्स के फॉर्म में होते हैं, एक पैकेट, दो पैकेट, तीन पैकेट के फॉर्म में, और वो सबसे छोटा पैकेट मतलब इलेक्ट्रॉन का चार्ज। इसको भी आगे चल के डिटेल में करेंगे, अभी इतना देख लीजिए बच्चों ना। ELECTRIC CHARGE is additive, additive मतलब उसे ऐड कर सकते हैं ना, और अलजेब्रिक समेशन किया जाता है चार्जेस में, जैसे प्लस प्लस ऐड करेंगे तो प्लस ही वैल्यू आएगी, प्लस माइनस करेंगे तो जो बड़ा होगा, माइनस बड़ा होगा तो माइनस में आएगा, प्लस बड़ा होगा प्लस में आएगा ना। तो एडिटिव नेचर का होता है चार्ज। और कुछ प्रॉपर्टी है जैसे ELECTRIC CHARGE is invariant as it doesn't depends upon the motion. देखिए ELECTRIC CHARGE invariant, invariant बोले तो, इनवैरिएंट बोले तो चार्ज का वैल्यू मोशन के साथ चेंज नहीं होता है। अगर चार्ज मोशन में है तब भी उसकी वैल्यू क्यू है, रेस्ट पे है तब भी उसकी वैल्यू क्यू है, मतलब ये जो चार्ज की वैल्यू है मोशन में आने से चेंज नहीं होता है। इसका मतलब ये होता है कि ELECTRIC CHARGE is invariant as it doesn't depends on the motion of the charge body observe ना मैथमेटिकली। जैसे कि यहाँ पर देखिए मैं एग्जांपल में दिखा रहा हूँ, अगर कोई चार्ज रेस्ट पे है तो उसकी वैल्यू क्यू है, मोशन में जाएगा तब भी उसकी वैल्यू क्या होगी, उसी के बराबर होगी, मोशन के साथ चेंज नहीं होता है charge. Charge distribution depends upon the shape of the conductor. जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन है बच्चों वो कंडक्टर के शेप पर डिपेंड करता है, कंडक्टर के शेप पर डिपेंड करता है। जहां रेडियस कम होता है वहां, रेडियस कम होना शार्प पॉइंट, रेडियस कम होना मतलब शार्प, जहां रेडियस कम होता है वहां डेंसिटी ज्यादा होती है, जहां रेडियस ज्यादा होता है वहां डेंसिटी कम होती है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रहे, इस पर क्वेश्चन भी बनेंगे।
देखिए कुछ इस तरह का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। Charge density is maximum at sharply curved surface than the flat surface. Flat के कंपैरिजन में, फ्लैट के कंपैरिजन में ध्यान रहे, फ्लैट के कंपैरिजन में शार्प पोजीशन पर ध्यान देखिए, यहाँ पे देखिए, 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 ये सब फ्लैट है, ये भी थोड़ा फ्लैट है, ये देखिए थोड़ा शार्प है, तो यहाँ चार्ज की डेंसिटी ज्यादा होगी। यहाँ की चार्ज की डेंसिटी क्या होगी, दिख रहा है ना बच्चों, चार्ज की डेंसिटी देखिए यहाँ पर चार्ज की डेंसिटी यहाँ ज्यादा है, इधर इधर कम है, इधर भी कम है, यहाँ ज्यादा है। तो जहाँ ज्यादा शार्प होगा कंडक्टर वहाँ डेंसिटी ज्यादा होगा, वहाँ डेंसिटी क्या होगा, ज्यादा होगा। जहाँ ज्यादा शार्प होगा कंडक्टर वहाँ डेंसिटी क्या होगा, ज्यादा होगा। देखिए स्फेरिकल कंडक्टर है, ऐसा सब जगह लगभग यूनिफॉर्म है। ये क्या है, पेरल शेप का है, जिस, जिसमें जहाँ शार्पनेस है वहाँ देखिए। अभी क्वेश्चन आ गया अब आपके साथ सामने, देखिए बच्चों बहुत आसान है, हर बच्चा कर सकता है, ध्यान रहे। एक जब भी लेक्चर हम कंप्लीट करेंगे ये क्वेश्चन तक आएँगे, दो तीन क्वेश्चन करेंगे, टॉपिक क्वेश्चन टॉपिक क्वेश्चन, और फिर आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है ना। और अगर हम लोग ऐसे हर रोज एक एक दो दो लेक्चर पढ़ते रहें तो खत्म कर लेंगे पूरा सिलेबस, टेंशन वाली बात नहीं है। और बेसिक्स बेसिक अगर हमें क्लियर हो जाएँगे तो आगे भी ऊँचे लेवल का पढ़ने में बहुत मजा आएगा। देखिए क्या लिखा बच्चों, dot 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 charges attract each other. कौन से चार्ज अट्रैक्ट होते हैं बच्चों, लाइक चार्जेस की अनलाइक चार्जेस? बोलिए, लाइक की अनलाइक? आ गया होगा आंसर अनलाइक चार्जेस। कौन सा? Unlike charges. ओके नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है बच्चों, charges repel each other. Clear हो गया होगा अब तक तो सबको। कौन सा चार्ज रिपेल करता है एक दूसरे को, बोलिए, it is like. Next, charge density is, charge density is sharply curve surface than flat surface. Curve surface पे ज्यादा होता है, ज्यादा मिनिमम होता है, मैक्सिमम सेम कहाँ होता है बच्चों, सबसे क्या होता है शार्प पॉइंट पे डेंसिटी प्लस सबसे ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा होता है। दैट फिनिश्ड, आज का लेक्चर फिनिश हो गया बच्चों ना। अब ध्यान रहे, अभी तो हमने चार्जेस के बारे में ऐसे बेसिक बेसिक बातें किया कि चार्ज क्या होता है, अब जाके उसका सही में प्रॉपर्टी डिस्कशन करने जाएँगे ना, तो basic properties of ELECTRIC CHARGE ये डिस्कशन करेंगे हम लोग अगले लेक्चर से। यहाँ तक समझ में आ गया सबको? एकदम बेसिक था, मजेदार था बच्चों। अगर आप सीखेंगे आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, ध्यान रहे सब्जेक्ट में, और आपको आगे चल के बहुत मजा आने वाला है। अगर आप बेसिक नहीं जानेंगे ना तब दिक्कत होता है, लेकिन बेसिक अगर हम समझ जाते हैं तो बहुत मजा आता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you, thank you बच्चों, थैंक यू।